नमस्कार बच्चो आज हम क्लास 9 की सोशल साइंस की वर्क्षिट नमबर 2 को डिस्कस करेंगे जो कि आपके हिस्ट्री के चैप्टर 1 फ्रांसेसी करांती से रिलेटेड हैं बटा किसी वजह से मैं इस वर्क्षिट को नहीं बना पाई थी तो आप लोगों की डिमार्ड की वज रच्चो हमें यहां पर फ्रांसेसी करांती के कारण बताई गए अलगलग कारण हमें यहां बताए फ्रस एंदीओ चैट त्रित्य एस्टेट और यह सब आते थे और जो दूसरा पोईंट है हमारा जन्म अधारीध विशेश अधिकार लोगों को मिले युए थे तो जो प्रत्म और स्टेट और द्रित्य एस्टेट के लोगों को जन्म से लोग ते उनको ही कर चुकाने पड़ते थे उसके बाद दूसरा कारण हमारा राजनेती कारण कि इसमें कमजोर शाशन जो राजा था उसका जो शाशन था बहुत कमजोर पड़ गया था और लुई पढ़ेंगे बहुत ही बेकार नीतिया थी उनकी अच्छी नहीं थी जो जनता जिसके बिल्कुल भी खुश नहीं थी इस कारण से फ्रांसीसिक रांती का जनम हुआ नेक्स्ट एन हमारा आर्थी कारण में पहला हमारा पॉइंट है खाली राजकोष जब लुई 16 राजा बना उस समय पर उसने पाया कि जो राजकोष है वो तो खाली पढ़ाया हैर जो विद्यसंसादन है वो सब खत्म हो चुकी नश्ट हो चुकी है क्योंकि जो बुरबु रा लुए जाते वह अपने आलिशान उनके का सारा राजकोष खाली हुच चुका थो उसलिए पर उनकी वजए से second point भी हमारे है कि युद्ध की वज़े से करज हो गया था अब जो करजा हो गया था उसकी वज़े से क्या हुआ कि व्यों वस्तुएं थी उनकी जो कीमत थी वो बहुत जादा बढ़ गई जो खाने पीने की चीजे थी वो भी बहुत जादा बढ़ गई और एक तो कीमत बढ़ गई और दूसरी ओर ना तो उत्पादन बढ़ पा रहा था और ना ही किसी की मजदूरी बढ़ रही थी जिसे की लोगों का जीवन जो था वो उसमें जीवी का संकट उत्पन हो गया था जिसे लोग अपना जीवन ठीक से नहीं विताबा रहे थे जीवन निर्वा नहीं कर पा रहे थे अपनी रोजी रोटी भी नहीं चला पा रहे थे जिसे की लोगों में एक क्रोध उत्पन हुआ था जो भी फ्रांसेस करांति का एक महतुपुन कारण वो भी एक बना था उसके बात दार्षनिकों की भूमी का why are you John Hö Paris और रूसरों जैसे कुछ दार्षनिक थे जिनका कहना था उन्होंने लोगों को जागरुक किया उनके अधिकारों के लिए उनके के विसे नहीं का कहना था कि लोगों को जन्माधारित विशेषादिकार नहीं मिलने चाहिए कि वह कहत से ना कि उसके पैसे से किसी भी समूं के पास कोई विशेश आधिकार नहीं होना चाहिए तता समाज स्वतंतरता समानियम तता समान अवस्वरों के विचार पर आधारित होना चाहिए इसी तरीके से उन्हों लोगों के सामने स्वतंतरता और समानता पर आधारित विवस्ता का मॉडल पेश किया और लोगों को अपने आधिकारों के प्रती जाग रुकिया जो कि फ्रांसेसी क्रांती का एक महत्तपुन कारण बने उसके बाद आते हैं हमारे तातकालिक कारण 1789 में टेक्स बढ़ाने का विचार अब राजा ने जैसे देखा कि राजकोश्टों खा लिए उपर से कर्ज इतना जादा हो गया है तो राज्ये को चलाया कैसे जाए अब राजों में जो सुविधाय उपलब्द कराएने हैं अब तरित्यवर्ग पर इतने जादा टेक्स लगे हुए थे कि जो चर्च था वह भी किसानों से धार्मी कर लेता था जिसे हम कहते थे और राजा भी जो टाइड था वह उनको किसानों को अपनी फसल का एक बटा दस वह भाग देना पड़ता था साथ ही राजा भी उनसे कर लेता था जिसको टाइल कर कहते थे इसके अलावा अब प्रत्यक्ष कर भी उन लोगों को देने पड़ते थे जो भी हमारी डेली यूज होने वाली वस्तों थी उन पर वह कर लगाया जाता तो जैसे नमक और तंबाक हो और उसके साथ साथ अब और टेक्स बढ़ाने के जनरल में वोटंग की की प्रक्रिया में बदलाव से लूइज सोला का इंकार एक स्टिटश जनरल में में बदलाव की बात.- इसके बारे में चीज़े हुई थी पांच मई 1789 में लूइस के द्वारा टेक्स बढ़ाने के लिए एस्टेट जनरेल की मीटिंग बुलाई गई थी इसके बार में में थोड़ा सा डिटेल में आपको पता देती हूं पांच मई 1789 में लूइस ओलवा ने क्या किया एक एस्टेट अंसेंबली की बैठे को बुलाया उसमें पहले और दूसरे वर्ग के 300-300 सदस्यों को बुलाया गया और तीसरे वर्ग के 600 प्रतिनीदी थे जो उनके पीछे खड़े किये गए अब इस स्टेट असेंबली में क्या होता था कि प्रते एक वर्ग का एक ही वोट काउंट होता था कि पहला वर्ग जो है इसमें तीन सो सदस्य थे उनके लिए भी एक ही वोट माना जाएगा सभी सदस्यों का दूसरे वर्ग का भी एक ही वोट माना जाएगा तीसरे वर्ग जो 600 प्रतिनीदी थे उनका भी एक ही वोट माना जाएगा इसमें अब तीसे वर्ग ने ये मांग की थी कि ये एक जो वर्ग है उसमें प्रती वर्ग एक वोट का ना होकर हर व्यक्ति का एक वोट का अधिकार यहां पर मिलना चाहिए क्योंकि आप ये देखें कि 300 लोग जो थे वो तो प्रत्म स्टेट के थे 300 थे अब जो वोटिंग होगी और 600 थे तीसरे वर्ग के अगर 600 वोट हम दे देते हैं सारे उनके फेवर में तो वो बहुत जादा काउंटिंग है अब मत एक होने की वज़े से वो हार जाते थे पर प्रत्थम वर्ग और दृत्य वर्ग अपने फेवर में वोटिंग कराते थे तो इस चीज़ को उन्होंने मना किया कि ऐसे वोटिंग हम नहीं स्विकारते आप जो है राजो को बोला कि प्रतिव्यक्ति एक वोट का अधिकार हमें दीजी और इस मांग को मानने से इनकार कर दिया अब जब राजा ने इस मांग को मानने से से इंकार कर दिया तो तुरित्य स्टेट के लोगों ने क्या क्या विरूद में सदन से वॉक आट कर दिया सदन को छोड़ कर चले गए और बीस जून 1789 में वो वर्साइए में महल में से टैनिस कोट में कटे वे जमा हुए और उन्होंने खुद को नैशनल असेंबली गोशित कर दिया और कहा कि जब तक राजा की दिने रंखिश अधिकारों के नहीं होगी इन अधिकारों को नहीं कम किया जाएगा तब तक हम इस नैशनल असेंबली को भंग नहीं करेंगे यह इसी तरीके से काम करती रहेगी उसके बाद जब यह मांग चल रहे थी और यह नेसल असेंबली चल रहे थी और यह सब जो हो रहा था विरोध उसके चलते-चलते उसी समय पर बहुत अधिक ठंड पर नहीं की वजह से क्या हुआ जो फसले थी वो नश्ट हो गई अब फसले जब नश्ट हो गई तो क्या हुआ अनाज जो था वो बहुत कम रहे गया पावरोटी भी बहुत कम रहे गई तो दुकानदारों ने क्या क्या जमाखोरी करना शुरू कर दिया जो अभी अनाज था उसको छिपा कर अपन अब लोगों में इस चीज़ को लेकर भी गुस्सा हूआ गया कि एक तो हमारी मांगे नहीं मान रहे हैं राजा और दूसरा इतनी कर्ज हम पर लगा रहे हैं तूसरा के चीज़ों के दाम भी बढ़ा दिया अब लोगों ने क्या किया कि दुकानों में गुस्कर लूट भी हो गई है तो राजा ने सेना को कूछ करने का आदेश दिया उसनों ने कहा शेहर में भेज दिया लेकिन इस सब के चलते यह अफवा फैला दी गई है वह फैल गई थी कि 14 जुलाई 1789 में क्या हुआ कि जो सैना आई है उसमें राजा ने उसको आदेश दिया है लोगों पर गोली चलाने का अब इससे जो इस आदेश से इस अव्वा से जंता और जादा भड़क गई और उन्होंने क्या किया 14 जुलाई 1789 में बास्तील के किलो को ध्वंस्त कर दिया जो कि राजा की निरंकुष शक्तियों का प्रतीक था अब राजा ने देखा कि जंता में इतना जादा रोश उत्पन हो गया इतना गुस्सा उत्पन हो गया तो राजा समझ गया था कि जंता पर अब उसका अधिकार नहीं चलने वाला है और इसी तरीके से फ्रांसेसी ग्रांती की शुरूआत हो इती और इसके बाद चारग 1789 की रात को असेंबली ने क्या किया करों करतावय और बंधन वाली सामन्ती विवस्ता को खतम करदिया जो kinda जो समान्ति विवस्ता ते उसको को जब्त कर लिया गया और इस तरह से जो भूमी जब्त की और यह जो कर सब कुछ समाप्त कर दिये गए बीस अरब लिब्रे की समपति जो थी वह सरकार के हाथों में आ गई उस समय पर तो बच्चों यहां पर यह वक्षीट कंप्लीट होती है इसका जो एक्स्प्लानेशन है मों यहाँ पर कंप्लीट होता है आई होप आपको यह वक्षीट समझ में आ गई होगी अगर आपको कोई चीज समझ नहीं आई है तो आप कमेंट सेक्षिन में कमेंट करके पूछ सकते हैं इस वीडियो के इस वक्षीट के कोश्चन अंसर हम नेक्स वीडियो में करेंगे तो तब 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 तक के लिए बच्चो बाइबाइब बच्चो